हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके youtube channel CAD PLUS CAM में। फ्रेंड्स, आज हम करेंगे cnc में एक और प्रोग्राम जिसमें आज मैं आपको सिखाऊंगा ball pin radius के बारे में कि आपके पास ball pin radius का प्रोग्राम आप कैसे बना सकते हो। तो दोस्तों, बॉल पिन जो रेडियस का प्रोग्राम है उसको बनाने के लिए आप या तो इसकी मैनुअल कैलकुलेशंस कर सकते हैं या फिर जो इसके जो पॉइंट है हमारे पास उनको हम ऑटोकैड में जाके वहाँ से हम उसके पॉइंट को निकाल सकते हैं। किंतु अगर किन्हीं बच्चों को अगर जिसने ऑटोकैड नहीं किया है तो वो वहाँ पर वो पॉइंट नहीं निकाल पाएगा, ठीक है। <clears throat> तो ऐसे उसमें ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें हम क्या कर सकते हैं कि इसके जो पॉइंट्स होते हैं वो आप मैनुअली भी आप निकाल सकते हो। तो मैनुअली जो आप पॉइंट निकालोगे वो किस तरह से निकालोगे वही चीज़ मैं आपको सिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कि जब भी आपको कोई ball pin radius का कोई प्रोग्राम बनाना है तो आप किस तरह से बनाओगे। सबसे पहले हम इसके जो पॉइंट है वो निकाल लेते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसका प्रोग्राम आप कैसे बनाओगे। तो दोस्तों सबसे पहले जब भी आप अपने टूल को लेकर आएंगे, पहले हम यहाँ पर नंबरिंग डिफाइन कर देते हैं कि किस किस पॉइंट पर आपको पहले टूल लेके जाना है। सबसे पहले हम जो टूल लेके आएंगे इस पॉइंट पर यहाँ पर रखेंगे, थोड़ा दूर रखेंगे उससे, जिसको मैं ए का नाम दे देता हूँ। उसके बाद हम बी पॉइंट पर जाएंगे यहाँ पर। उसके बाद आपको ये जो पॉइंट दिख रहा है इस पॉइंट पर आना है, सी पॉइंट, और यहाँ से उसके बाद आपके पास डी पॉइंट पर आओगे और उसके बाद यहाँ से ई पॉइंट पर आएंगे दोस्तों। तो इन इन पॉइंट पर आपको क्या करना है, टूल को लेके जाना है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर, यहाँ पर मैं एक्स की वैल्यू लिख लेता हूँ, ये आपके पास जेड की वैल्यू हो जाएगी। इसकी बात करें तो अगर मैं पॉइंट ए की बात करता हूँ तो पॉइंट ए पर आप एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी रहेगी, जीरो रहेगी, और जेड से आप अपनी आपकी मर्जी है कि आप यहाँ से अपने टूल को वन की तरफ हटाना चाहते हो या दो हटाना चाहते हो तो यहाँ पर वैल्यू रख सकते हो कि मान लो जेड मेरा दो होगा। उसके बाद बी पॉइंट पर हम आएंगे, बी पॉइंट पर जो आपके पॉइंट होंगे एक्स आपका जीरो ही रहेगा और वाई भी, सॉरी जेड भी आपके पास क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ना आपको इस पॉइंट की बात कर रहे हैं, सी पॉइंट की। सी पॉइंट पर आप आओगे, सी पॉइंट पर आप यहाँ पर देखोगे कि आपके पास ये जो वैल्यू है वो आपके पास गिवन है, जो हमारे पास कितनी है, डाया एट का है। तो डाया एट मतलब यहाँ से ये वैल्यू आपके पास फोर होगी और ये वैल्यू भी आपके पास फोर होगी, ठीक है। तो यानी आपको एक्स का जो डिस्टेंस है वहाँ पर मिल जाएगा, एक्स की वैल्यू हमारे पास फोर हो जाएगी। अब आपको जो निकालना है मेनली जेड का डिस्टेंस निकालना है कि यहाँ से लेके यहाँ तक का आपके पास वैल्यू क्या होगी। अगर यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि आपके पास एक सर्कल है, ये कंप्लीट हमारे पास सर्कल था, यहाँ पर आपके पास कहीं एक पॉइंट है वो उसकी वैल्यू आपको निकालनी है। तो वो चीज़ आप कैसे निकाल सकते हो, जैसे ये ये चीज़ होगी हमारे पास, यहाँ से इस पॉइंट से सेंटर से लेके यहाँ तक तो आपके पास रेडियस होगी जो आपके पास सेम टाइप की होगी, जो हमारे पास पाँच रेडियस है, यानी इसकी वैल्यू तो आपके पास पाँच हो जाएगी। ये चीज़ आपको ये लेंथ हम निकालनी है, यानी यहाँ से आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे इस तरह से ये वैल्यू आप निकालोगे, और यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि ये वैल्यू हमारे पास गिवन है जो आपके पास कितनी थी, चार की थी, ठीक है। तो यहाँ से हम पाइथागोरस का जो हमारे पास फार्मूला होता है वो हम लगा सकते हैं कि आपके पास जो ये वैल्यू यानी जो आपके पास कर्ण होता है, ठीक है, तो उसकी वैल्यू हम डिफाइन कर सकते हैं। इसको हम पॉइंट दे देते हैं ए बी या सी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए बी का स्क्वायर इज इक्वल टू आपके पास कितना होगा, ए का ए सी का स्क्वायर हो जाएगा प्लस में आपके पास बी सी का स्क्वायर हो जाएगा। तो आपके पास बी सी की वैल्यू है हमारे पास, ए सी की हमें निकालनी है तो ये इधर की तरफ चला जाएगा, यानी ए बी की वैल्यू अगर मैं डिफाइन करूँ तो पाँच थी, पाँच का स्क्वायर, बी सी हमारे पास इधर की तरफ आ गया, यानी माइनस फोर का स्क्वायर इज इक्वल टू आपके पास ए सी की वैल्यू आपको आ, मिल जाएगी। यहाँ पर ए सी की वैल्यू हमें निकालनी थी तो ए सी की वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ से हम निकालेंगे तो ये पच्चीस माइनस पच्चीस हो जाएगा, ये आपके पास सोलह हो जाएगा, यानी आपके पास जो वैल्यू बचेगी नौ बचेगा, और यहाँ से ए सी यानी आपके पास जो ए सी की वैल्यू आई है वो कितनी होगी हमारे पास, तीन वैल्यू आएगी दोस्तों, यानी ये जो डिस्टेंस रहेगा आपके पास तीन का रहेगा। यानी अगर हम बात करें आपका सेंटर से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो आपको मिल गया, कितने का होगा आपके पास, तीन का होगा। तीन का आपके पास ये था और पाँच की रेडियस मेरे पास ये थी, यानी टोटल जो डिस्टेंस हो गया आठ का हो गया। यानी सी पर जो आपके पास वैल्यू रहेगी वो कितनी हो जाएगी, माइनस आठ हो जाएगी यहाँ पर, क्योंकि आप यहाँ से जीरो से उधर की तरफ चलें तो माइनस आठ में रहेगा। इसी तरह आप जब इस पॉइंट पर आओगे, यहाँ पर डी पॉइंट की हम बात करें तो एक्स का डिस्टेंस आपके पास होगा, एक्स का डिस्टेंस देख पा रहे होंगे वो हमारे पास सेम है यहाँ से, यानी ये तो वैल्यू आपके पास एक्स की जो वैल्यू रहेगी आ, कौन से पॉइंट पर, डी पॉइंट पर हमारे पास क्या रहेगी, वो चार ही रहेगी। यहाँ पर एक्स आपके पास चार ही रहेगा, किंतु जेड की वैल्यू आपको निकालनी है। अब यहाँ पर आप देखो था आ, कुछ इस तरह से आपके पास ये सर्कल होगा और यहाँ पर देखो हमारे पास पॉइंट दिए हुए है, जैसे ये पॉइंट है हमारे पास, ये पॉइंट थे और उसके बाद इसके जेड की वैल्यू हमें निकालनी है। ये आपके पास सेंटर लाइन रहेगी, ये हमारे पास सेंटर लाइन थी यहाँ से। अब यहाँ का जो हम डिस्टेंस देखते हैं कि ये यहाँ से लेके यहाँ तक का जो आपके पास डिस्टेंस है वो दो का डिस्टेंस है ये, और ये डिस्टेंस हमारे पास कितने का था, चार का था, यानी यहाँ तक आपके पास जो पॉइंट था वो लगभग हमारे पास चार का था। अब यहाँ से आपके पास क्या हो जाएगा कि ये अगर मैं यहाँ से एक लाइन लगाता हूँ तो यानी ये जो पॉइंट मिला आपके पास कितना बचा, ये आपके पास बचा दो का, ठीक है। और अगर मैं इसके सेंटर से बात करता हूँ तो टोटल जो मेरे पास कितनी रेडियस का था, पाँच रेडियस का था, तो यानी ये डिस्टेंस कितना बचा आपके पास, तीन का बचा, तो आपके पास ये वैल्यू मिल जाएगी आपको इस तरह से और ये वैल्यू, ठीक है। इसमें हमें क्या करना है, ये चीज निकालना है आपको, ये जेड की वैल्यू हमको निकालनी है, तो यहाँ से ये तीन हो जाएगा, ये आपके पास पाँच हो जाएगा। अब वहाँ पर भी आप क्या कर सकते हो, पाइथागोरस का प्रमेय हम यहाँ पर लगा सकते हैं, यानी आपके पास पच्चीस वैल्यू होगी ये, अगर हम पाँच का स्क्वायर करेंगे ऐसे ही माइनस तीन का स्क्वायर होगा, is equal to आपके पास जो भी है ये वैल्यू आ जाएगी। उसके बाद ये पच्चीस माइनस आपके पास सोलह होगा और उसके बाद आपके पास नौ वैल्यू आएगी, यानी इसका भी अंडर रूट हम करेंगे और जो भी लेंथ आपको मिलेगी is equal to आपके पास तीन मिल जाएगी। यानी ये डिस्टेंस आपके पास यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा वो कितना होगा मेरे पास, तीन का ये होगा और तीन का ही डिस्टेंस आपके पास यहाँ से ये होगा मेरे पास, ठीक है। आ, ये पच्चीस हो गया, सॉरी यहाँ पर जो हमने गलत कर दिया है वो तीन नौ आएगा आपके पास, यहाँ पर नौ रहेगा, ये आपके पास क्या आएगा सोलह वैल्यू होगी और ये जो डिस्टेंस आएगा वो आपके पास चार का डिस्टेंस आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर तीन का स्क्वायर था हमारे पास, तीन तीन नौ हो जाएगा, पच्चीस सोलह, ठीक है, और ये चार की वैल्यू, यानी ये डिस्टेंस आपके पास चार है और चार ही यहाँ पर आपके पास डिस्टेंस बचेगा, ठीक है। तो यानी अगर हम बात करें डी पॉइंट पर, तो डी पॉइंट पर आठ का डिस्टेंस मेरे पास टोटल यहाँ तक हो गया और आठ का ही मेरे पास यहाँ तक था, यानी वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस सोलह, ठीक है। अब इसमें हमारे पास या सी की बात करें तो यहाँ पर आपके पास आठ डायमीटर और यहाँ पर सॉरी दोस्तों ये जो आपके पास पॉइंट रहेगा वो हमारे पास कितना रहेगा, डाया जो आपके पास था आठ था, तो यहाँ पर हम आठ रखेंगे उसको पूरा, और साथ के साथ जो डी का जो डायमीटर है वो भी हमारे पास कितना रहेगा, आठ का रहेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ से हम टोटल डायमीटर की वैल्यू हम यहाँ पर लेंगे, ठीक है। तो आपको ये दोनों पॉइंट आपको मिल जाते हैं, यहाँ पर डी पॉइंट पर आठ आठ के आपके पास डायमीटर होगा। उसके बाद अगर हम बात करें ई पॉइंट की, ई के हम वैल्यू पॉइंट के हम निकालेंगे। अब अगर ई की बात देखते हो आप तो ई में क्या करना है कि आपके पास देखो इस तरह से आपके पास वैल्यू रहेगी, ये जो पॉइंट है इस तरह से आपके पास लाइन जा रही है, ये आपके पास लाइन रहेगी, ठीक है। यहाँ से एक सेंटर लाइन का डिस्टेंस आपके बात कर रहे हैं। अब अगर हम इसकी बात करें तो ये डिस्टेंस आपके पास कितना था, चार का डिस्टेंस था, यानी यहाँ तक आपके पास गिवन है कि यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो चार है। इसी तरह हमें यहाँ से टोटल डिस्टेंस आपको पता है, टोटल डिस्टेंस हमारे पास कितना था, बीस है, बीस है तो यहाँ से यहाँ तक का कितना होगा, दस होगा। तो यानी ये वैल्यू आपके पास दस थी, तो हम क्या करेंगे दस में से चार को माइनस कर लेंगे, यानी ये लेंथ कितनी बची आपके पास, छः की बची। अब ये छः है तो ये डिस्टेंस भी आपके पास छः होगा, वो क्यों, क्योंकि यहाँ पर आप देखते हो कि ये जो एंगल बना रहा है वो 45 डिग्री का एंगल बना रहा है, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पर जो वैल्यू बनती है वो 1045 बनेगी, is equal to ten forty five क्या होता है हमारे पास, height is equal to length होता है डिवाइड बाय, तो टेन फोर्टी फाइव हम जानते हैं एक होता है, यहाँ से जो आपके पास h is equal to L होगी, तो जितनी मेरे पास हाइट है उतनी ही आपके पास क्या होगी, लेंथ होगी, यानी ये सिक्स है तो ये भी आपके पास क्या होगा, सिक्स होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपके पास इस पॉइंट की अगर हम बात करें तो ये जो डिस्टेंस आपके पास मिल जाता है वो कितने का होगा, छः का, यानी यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा वो छः होगा। तो इसी तरह अगर हम बात करें पॉइंट ई की, तो पॉइंट ई पर आपके पास क्या वैल्यू होगी, डायमीटर है वो हमारे पास टोटल ट्वेंटी रहेगा, और जो आ, इसकी लेंथ है यहाँ से यहाँ तक छः की लेंथ हो जाएगी, तो हमारे पास टोटल कितना हो जाएगा, यहाँ तक हमारे पास टोटल था सोलह, सोलह में हम क्या करेंगे छः को ऐड कर देंगे तो आपके पास क्या हो जाएगा माइनस ट्वेंटी टू। तो दोस्तों ये आपके पास पॉइंट आएंगे जो आपको लिखने हैं। उसके बाद इसका प्रोग्राम कैसे बनाना है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब ये कैलकुलेशन को मैं यहाँ से हटा रहा हूँ, बस आपको ये थोड़ा ध्यान रखना है कि कैलकुलेशन आपको अच्छे तरीके से करनी है इसमें, बस वही है। आ, या फिर आप क्या कर सकते हो, ऑटोकैड अगर आपको आता है तो आप ऑटोकैड का हम यूज़ कर सकते हैं, तो उसके थ्रू हम पॉइंट को निकाल सकते हैं। अब उसके बाद इसका जो हम प्रोग्राम बनाते हैं तो प्रोग्राम आपका वही, कोई भी आप चार डिजिट्स यहाँ पर दे देते हो टू थ्री के नाम से। सबसे पहले टूल को उसकी होम पोजिशन पर लेके जाना है, उसके लिए हमने जी ट्वेंटी एट का यूज़ करते थे। उसके बाद क्या करेंगे हम कि जो भी आपके पास मैक्सिमम स्पिंडल स्पीड को डिफाइन कर देंगे एस के साथ दो हज़ार हो जाएगा आपके पास। उसी तरह हमारे पास G ninety six constant cutting speed रखेंगे, कितने पे आपको काम करना है, तो इसको हम थोड़ा सा एक हज़ार पर रखते हैं, कम रखेंगे उसको, और स्पिंडल को स्टार्ट करेंगे क्लॉकवाइज डायरेक्शंस में, ठीक है। उसके बाद टूल को लेके आएंगे, टूल की कॉल करेंगे और यहाँ से ऑफसेट देंगे उसका, ठीक है। उसके बाद टूल को यहाँ पर आप साइकिल रिपीटेशन आप यहाँ पर लगा सकते हो, यानी जो हम नॉर्मली सिंपल टर्निंग के लिए यूज करते हैं, स्टेप टर्निंग के लिए जी सेवेंटी वन कोड का यूज करते थे, वो आप यहाँ पर आप लगाओगे। इसके साथ जो हम वैल्यू देते हैं, यू की वैल्यू होगी आपके पास, साथ के आर की वैल्यू होगी। डेप्थ ऑफ कट जो मैं यहाँ पर रखता हूँ वन का रखूंगा, और इसमें जो रिट्रैक्शन जो पॉइंट है वो भी आप वन का रख सकते हो, ठीक है। यहाँ से अगेन जी सेवेंटी वन यूज करेंगे, पी ब्लॉक कहाँ से आपकी कटिंग स्टार्ट हो रही है वो हम वन रख लेते हैं, कहाँ पर खत्म होगी। उसके बाद अलाउंस मैं यहाँ पर नहीं रख रहा हूँ, कोई भी अलाउंस नहीं रख रहा हूँ। उसके बाद आपको फीड डिफाइन करनी है जो जीरो पॉइंट वन के हिसाब से, यानी टेन में यहाँ पर रख लेता हूँ, ठीक है। तो अब आपको देखो एन वन से स्टार्ट करना है क्योंकि आपकी जो कटिंग होगी एन वन से स्टार्ट हो रही है। अब आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर जब आप टूल को लेके आओगे, सबसे पहले हमारा जो पॉइंट था, सॉरी यहाँ पर हमने टूल को आ, एक चीज आएगी, यहाँ पर सबसे पहले टूल को लेके आना है। टूल का जो ए पॉइंट पर आएगा, ए पॉइंट पर जो हमारे पास एक्स की वैल्यू कितनी थी, जीरो हो जाएगी, जेड की वैल्यू दो थी, तो यहाँ पर आपको लेके आना है उसके बाद, ठीक है। उसके बाद टूल आपका ऑटोमेटिक जीरो जीरो पर आ जाएगा, यानी यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो टूल को हम पहले क्या करेंगे, जी जीरो वन किया हमने, एक्स में जीरो पर आया और जेड की वैल्यू आपके पास जीरो पर रहेगा, ये ये कोड आप लगाओगे। उसके बाद यहाँ से आप देखोगे इस तरह से आपके पास टूल चल रहा है, यानी ये आपके पास चलेगा जो आपके पास किस डायरेक्शन में होगा, एंटी क्लॉकवाइज। तो एंटी क्लॉकवाइज के लिए हम कौन सा कोड यूज करते हैं, जी जीरो थ्री हम यहाँ पर लगाएंगे। एक्स की वैल्यू रखेंगे, कहाँ तक लेके जाना है, इस पॉइंट सी पॉइंट तक। तो एक्स की वैल्यू आपके पास आठ हो जाएगी, साथ में जेड की वैल्यू हमारे पास माइनस आठ हो जाएगी और रेडियस आप लगाओगे कि जो आपके पास कितनी होगी, पाँच की होगी, ठीक है। उसके बाद इस पॉइंट से डी पॉइंट पर हम आएंगे। अब अब जो आपके पास साइकिल चलेगा कुछ इस तरह से चलेगा, यानी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो क्लॉकवाइज के लिए आपके पास जो कोड रहेगा वो जी जीरो टू हम यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है। और एक्स का जो डिस्टेंस रहेगा डी पॉइंट पर हमारे पास आठ ही था, जेड माइनस कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा और रेडियस आपके पास पाँच की आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, लाइन आपको लगाना है तो लाइन के लिए जो कोड लगेगा जी जीरो वन कोड का हम यहाँ पर यूज करेंगे। और इसके बाद आपको क्या करना है, जो लेंथ आपको रखनी है, यानी जो पॉइंट रखने हैं, एक्स की वैल्यू क्या होगी, हम जा रहे हैं डी से ई पॉइंट पर, तो एक्स आपके पास होगा ट्वेंटी का और जेड जो होगा माइनस ट्वेंटी टू, ये आपको लेंथ रखनी है। और उसके बाद आपको क्या करना है, टूल को वापस आगे की तरफ लेके जाना है जी जीरो वन के साथ ही। तो हम यहाँ से जी जीरो वन यहाँ पर हम वैल्यू देंगे, ठीक है, जी जीरो वन के साथ जो, और जो वैल्यू रहेगी जेड के अंदर सिर्फ जा रहे हैं तो जेड में आपके पास टोटल है माइनस सिक्सटी, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ से प्रोग्राम खत्म हो रहा है तो यहाँ पर आप एन टू लगाओगे, क्योंकि हमने यहाँ पर क्यू टू का यूज़ किया है, तो जहाँ पर आपकी साइकिल खत्म हो रही है वहाँ पर साइकिल का नंबर हम देंगे। उसके बाद टूल को आप उसकी होम पोजीशन पर लेके चले जाओगे जी ट्वेंटी एट के थ्रू यू जीरो, और साथ के साथ हमारे पास जो आ जाएगा वो डब्ल्यू जीरो आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद एम जीरो फाइव से स्पिंडल को स्टॉप करेंगे और एम थर्टी से प्रोग्राम का एंड, ठीक है। तो ये था दोस्तों आपके पास ball pin radius का प्रोग्राम कि किस तरह से आप ball pin radius का प्रोग्राम आप बना सकते हो। आ, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये प्रोग्राम समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट लगता है तो मुझे नीचे comment section में लिखेगा, मैं आपको डाउट के सोल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you friends.